Today we are going to start with a new topic that is food for all. So let's start. Now question number 1 is which vegetables do we get around the time of Diwali? Which fruits, which grains? Diwali के टाइम में स्टूडेंट्स आपको किस तरीके के वेजिटेबल्स मिलते हैं, ओके, कौन से फ्रूट्स मिलते हैं और किस टाइप्स के ग्रेन्स आपको दिवाली के टाइम में मिलते हैं। Okay, now second is what are the season for jowar, bajra, rice, mangoes, oranges and jackfruit. तो ये सारे जो फ्रूट्स और ग्रेन्स दिए हुए हैं स्टूडेंट्स, तो कौन से सीज़न में आते हैं ये आपको देखना है। Now third is which parts of plants do we use as food. तो कौन से प्लांट्स का कौन सा पार्ट होता है जो हम एज अ फूड यूज़ करते हैं। Okay, agriculture, agricultural seasons. We get food from plants. For that purpose, we sow grains in fields and plant fruits trees in orchards. About 60% of the land of our country is in use for agriculture. There are two main agricultural seasons in our country. तो ये हम सबको पता है स्टूडेंट्स कि जो हम फूड खाते हैं, कई सारा जो फूड होता है तो वो हमें कहाँ से मिलता है? प्लांट्स से मिलता है। ओके, तो इसीलिए हम क्या करते हैं, फील्ड्स में ग्रेन्स को सो करते हैं, लगाते हैं ग्रेन्स को। और हम क्या करते हैं स्टूडेंट्स, जो फ्रूट्स के प्लांट होते हैं, ओके, तो वो कहाँ पर लगते हैं, जैसे कि गार्डन एरिया होता है, ओके, तो वहाँ पर लगाते हैं। और जो ग्रेन्स हमको उगाना है तो हम फील्ड्स में उनको क्या करते हैं स्टूडेंट्स, उनको हम लगाते हैं। तो कितना लैंड हम यूज़ करते हैं एग्रीकल्चर के लिए? 60% लैंड। ओके, तो हमारी कंट्री में, हमारे इंडिया में टू टाइप्स के सीजन्स होते हैं एग्रीकल्चरल को लेके। Okay, the season from June to October is called the kharif season. In this season the crops are watered mainly by the rain. June to October का एक सीज़न होता है, ओके, एग्रीकल्चर करने के लिए, जो ग्रेन्स को उगाने के लिए, तो उसे क्या बोला जाता है? खरीफ सीज़न। ओके, तो इस टाइम के जो ग्रेन्स होते हैं स्टूडेंट्स, जो क्रॉप्स होते हैं, तो उनके लिए वाटर कहाँ से मिलता है? जो रेन होती है, जो बारिश होती है, तो उसका ही वाटर यूटिलाइज किया जाता है।
The season from October to March is the Rabi season. In this season, rainwater that has soaked into the soil, the retreating monsoons and dew are the sources of water for the crops. और सेकेंड सीज़न हमें यहाँ पर स्टूडेंट्स कौन सा दिया हुआ है? अक्टूबर टू मार्च। ओके, तो इसको क्या बोला जाता है? रबी सीज़न। तो इस रबी सीज़न में स्टूडेंट्स क्या होता है कि जो रेन हो चुकी है तो उसके बाद जो वाटर ज़मीन में सोक्ड किया जाता है तो सॉइल क्या करती है, जो रेन होती है तो उसका वाटर अपने अंदर सोक कर लेती है। ओके, तो उस वाटर का यूज़ किया जाता है। जब मानसून के बाद जो रिटर्न होता है तो उस टाइम जो वाटर गिरता है स्टूडेंट्स, जो पानी गिरता है तो वो वाला वाटर और बाद में जो हमारे पास वाटर सोर्सेस अवेलेबल है तो उससे क्या किया जाता है, क्रॉप्स को वाटर दिया जाता है। Okay, in addition some crops are grown from March to June. These are called summer crops. March से लेकर जून तक हम क्रॉप्स उगाते हैं तो इसे क्या बोला जाता है स्टूडेंट्स? समर क्रॉप्स बोला जाता है। Okay, can you tell which is the season for growing rice? Agricultural work. Every farmer wishes to get a good harvest. A good harvest provides a good income. Fertile land, good quality seeds and fertilizers and availability of water are essential for a good harvest. It is also necessary to carry out the task of tilling the land. The crop in the field must be protected and the harvested crop must also be stored safely. All of these processes are important. तो हर एक फार्मर स्टूडेंट्स क्या करता है, वो विश करता है कि उसका एग्रीकल्चर, उसकी खेती अच्छे से हो। ओके, बिकॉज अगर एग्रीकल्चर अच्छी होती है, क्रॉप्स ग्रेन्स अच्छे आते हैं तो इनकी इनकम भी अच्छे से होती है। ओके, अगर खेती से उन्हें अच्छे क्रॉप्स आना चाहिए तो इसके लिए स्टूडेंट्स कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होती है? फर्टाइल लैंड होना ज़रूरी है। ओके, अच्छी ज़मीन होना चाहिए और गुड क्वालिटी सीड्स उनके पास होना चाहिए। फर्टिलाइज़र्स जो यूज़ करते हैं तो वो होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें स्टूडेंट्स अगर उनके पास अवेलेबल हैं तो वो काफ़ी अच्छी क्रॉप्स निकाल सकते हैं। ओके, और अलग-अलग टाइप्स के टास्क होते हैं।
जो फार्मर अपनी खेती में करते हैं। तो उनको यहाँ पर स्टूडेंट्स क्या करना होता है क्रॉप्स उगाने के लिए, सबसे पहले तो जो काफ़ी सारे टास्क होते हैं तो उनको कंप्लीट करना है। बाद में स्टूडेंट्स जब क्रॉप्स आती है फील्ड्स में तो उनको प्रोटेक्ट करना पड़ता है और उसके बाद उसे स्टोर भी करना पड़ता है ग्रेन्स को। तो अगर वो सेफली उसे स्टोर करते हैं तो उनके लिए स्टूडेंट्स अच्छा होता है। और ये जो सारी प्रोसेसेस होते हैं क्रॉप्स उगाना, उनको प्रोटेक्ट करना, उनको स्टोर करना, तो ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट होता है। Okay. The population of our country is increasing and still the needs of all the people are being met. This has been possible because of modern improved methods of agriculture. तो हमारी कंट्री में स्टूडेंट्स दिन ब दिन पॉपुलेशन इंक्रीज़ होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। तो जो इनकी नीड होती है Food के लिए तो वो भी इंक्रीज़ हो रही है, वो भी बढ़ रही है। तो जो पॉपुलेशन स्टूडेंट्स इंक्रीज़ हो रहा है तो इसके लिए Food अवेलेबल हो रहा है। तो ये किसकी वजह से हो रहा है? Modern improved method of agriculture. Because जो हमारे स्टूडेंट्स खेती करने की जो मेथड होती है यहाँ पर तो काफ़ी मॉडर्न इम्प्रूव्ड हो रही हैं, तो इसकी वजह से हमें काफ़ी सारा ग्रेन्स, क्रॉप्स, वेजिटेबल्स ये सारा अवेलेबल हो रहा है। Okay. Traditional agriculture. In the traditional methods of agriculture, ploughing, tilling etcetera were done with the help of oxen. A mot, a huge leather bag driven with the help of oxen was used to draw water from the well. Harvesting, threshing, etc. was done by the members of the farmer's family themselves with the help of oxen. However, farmers now carry out all these tasks with the help of machines. तो जो ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर करते हैं, ट्रेडिशनल स्टाइल से, मेथड से करते हैं, प्लगिंग है या टिलिंग है, यहाँ पर हम पिक्चर में स्टूडेंट्स देख भी सकते हैं कि मोट यूज़ करते थे। मीन्स जो पहले वाले लोग थे, जब इम्प्रूवमेंट्स नहीं हुई थी, मॉडर्न इम्प्रूवमेंट्स या मशीन्स टेक्निक्स हमारे पास नहीं थी, तो उस टाइम स्टूडेंट्स लोग क्या करते थे, मोट का यूज़ करते थे। तो ये मोट क्या होता था, देखो स्टूडेंट्स आपको पिक्चर में लेदर का बड़ा वाला बैग दिख रहा है। ओके, तो ये मोट है और ये किसके थ्रू चलाया जाता था, ऑक्सन इसको खींचते थे आगे और वेल से इस लेदर बैग से पानी को निकाला जाता था। किस लिए? जो क्रॉप्स लगाया है फार्म में या जो भी लगाया है तो उसको वाटर देने के लिए ये मेथड यूज़ किया जाता था। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स फार्मिंग में क्या करते, फार्मर्स होते, उनके फैमिली मेम्बर्स होते हैं, तो ये सब एग्रीकल्चर में, खेती में काम करते हैं। बट अब टेक्नोलॉजी स्टूडेंट्स आ गई है, मॉडर्न मशीन्स आ गई हैं, तो लोग क्या करते हैं, उन मशीन से ही अपना काम करने लगते हैं। प्लगिंग द लैंड, देखो स्टूडेंट्स आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है ना कि फार्मर कैसे अपना वर्क, अपना काम कर रहे हैं। Okay students, I hope students के आपको ये समझ में आया होगा। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Good bye.